नमस्कार दोस्तों, मैं जिस सबका स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज की इस video mein ham aapko batane wale hain अवधेश प्रताप सिंह विश्वविद्यालय से मान्यता प्राप्त समस्त कॉलेजेस के छात्र छात्राएं जिन्होंने जून 2020 में ओपन बुक सिस्टम पे आधारित जो exam हुआ था उसको नहीं दे पाए हैं, तो ऐसे छात्र छात्राएं उनके लिए यूनिवर्सिटी के द्वारा एक second chance का exam लिया जा रहा है। तो वह exam कब से है और आपको कैसे देना है उसी की जानकारी इस video mein ham aapko देने वाले हैं। तब आप इस video को पूरा देखें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं, जिससे कि हमारे चैनल पर जो भी नई अपडेट है वो सबसे पहले आपको मिले। तो चलिए दोस्तों, इस video को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं कि जो यूनिवर्सिटी का official लेटर है उसमें यह बताया गया है कि जो प्राइवेट या फिर रेगुलर छात्र छात्राएं हैं उनके लिए द्वितीय अवसर परीक्षा के लिए दिया जा रहा है, चाहे वो यूजी यानी अंडर ग्रेजुएट या पीजी पोस्ट ग्रेजुएट के छात्र क्यों ना हो। तो उन समस्त छात्र छात्राओं को अपना exam ओपन बुक सिस्टम पे देना है, जो कि आपके एरिया के महाविद्यालय द्वारा लिया जाएगा। यानी दोस्तों, जो छात्र जिस भी कॉलेज का है उनके एरिया के अंतर्गत लिया जाएगा। तो आप देख सकते हैं कि दोस्तों, जो छात्र छूटे हुए हैं उनका कॉलेज का नाम कुछ इस प्रकार से है। तो पहला जो दोस्तों, प्राचार्य शासकीय विद्यालय रीवा, सतना, सीधी, सिंगरौली, शहडोल, अनूपपुर, उमरिया, इन सभी जिलों के जो छात्र हैं उनको exam देना है। तो जो छात्रों की संख्या कम होने के कारण इसको डिस्ट्रिक्ट लेवल पे exam लिया जाएगा दोस्तों। तो देख सकते हैं कि उक्त विषयों के संदर्भ में परीक्षा कार्यक्रम आपकी ओर भेजकर निवेदन है कि छात्र संख्या कम होने के कारण परीक्षा जिला स्तरीय अग्रणी विश्वविद्यालय में आयोजित की जाएगी। कृपया आप इस आशय को सूचित परीक्षार्थियों से अधिक से अधिक सूचित करने के कष्ट करें। यानी दोस्तों, जो छात्र हैं कम होने के कारण यह परीक्षा डिस्ट्रिक्ट लेवल पर लिया जाएगा और वहीं से आपकी कॉपी को सिग्नेचर करके मार्क जो मार्क्स होते हैं, सॉरी दोस्तों नंबर होते हैं, उसको यूनिवर्सिटी में भेज दिया जाएगा। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं कि जो इनका टाइम टेबल है कुछ इस प्रकार से है। अंडर ग्रेजुएट के जो छात्र हैं उनका 17 दिसंबर से exam चालू होगा, जो कि 17 को ख़त्म भी हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों, आपका जो भी कोर्स होगा उसको आप स्क्रॉल करके कुछ इस प्रकार से देख सकते हैं कि जो टाइम टेबल है टोटल जो इनका पीडीएफ है किस पेज का है दोस्तों, 21 पेज का है। आप देख सकते हैं कि 18 को भी exam लिया जाएगा। तो आप अपना exam शाम को 4 बजे तक दे सकते हैं। तो दोस्तों, यह video आपको कैसी लगी कमेंट करके बताएं और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो धन्यवाद दोस्तों इस video को देखने के लिए।